Hello and welcome everyone and welcome to this session of law and ethics. तो दोस्तों, पिछले सेशन में हमने बेसिक्स ऑफ लॉ के दो पार्ट पढ़े। लॉ कैसे बनता है, कहां से आता है, उसमें क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं, उसके अंदर क्या-क्या एसेंशियल इंग्रेडिएंट्स होते हैं जिससे कि लॉ, अम, अ, एक इफेक्टिव लॉ बनता है। लॉ को किन-किन चीज़ों की सावधानी बरतनी चाहिए, किन चीज़ों को ओवर रूल नहीं करना चाहिए, कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो लॉ से भी ऊपर हैं, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन, किसी भी एक्ट से ऊपर है कॉन्स्टिट्यूशन, तो लॉ को, अम, कंस्ट्रक्ट करते हुए हमें किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, लॉ के कितने सब सेक्शंस होते हैं, लॉ के कितने सेक्शंस होते हैं, लॉ के कितने पार्ट्स होते हैं, लॉ कौन-कौन से, अम, तरीके से लिखा जाता है, सबसेक्शन क्या होता है, एक्सप्लेनेशन क्या होती है, अम, अ, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी अपने लास्ट के टू सेशंस में, जो कि सेशन था ऑन बेसिक्स ऑफ लॉ। आज हम अपना एक बहुत महत्वपूर्ण लॉ शुरू करने जा रहे हैं। जी हाँ, आज से हमारा एक्चुअली सिलेबस शुरू हो रहा है। जो पिछली आपने बेसिक की क्लासें पढ़ी वो CLASSES, अम, अ, अ, आपके लॉ का एक्चुअली सिलेबस नहीं थे। तो आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट लॉ उठाने जा रहे हैं अपने सिलेबस का। लॉ का नाम है the sales of goods act 1930। तो भाई, अम, अ, अ, लॉ पे आने से पहले मैं लॉ की हिस्ट्री के बारे में, लॉ पहले क्या था फिर क्या हुआ, उसके बारे में डिटेल में आपसे कुछ चर्चा करना चाहूँगा। तो दोस्तों, मैंने, अ, ब्लैक बोर्ड पे एक टाइमलाइन बनाई है। आप सबसे पहले अपनी वीडियो को यहाँ पर पॉज करके अपने रजिस्टर पे ये टाइमलाइन बनाइए, हेडिंग डालिए सेल ऑफ गुड्स एक्ट 1930, और ये टाइमलाइन आप अपने रजिस्टर पे बना लीजिए। यहाँ पर आप दो मिनट के लिए कर लीजिए पॉज और ये पूरी की पूरी टाइमलाइन आप अपने रजिस्टर पे बना लीजिए। ये मैंने नाइन-, 1872 से इवोल्यूशन दिखाया है सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट का, किस तरह वो इवॉल्व हुआ है। ठीक है, तो आपने अपने रजिस्टर पे ये टाइमलाइन बनाई होगी। आओ इस टाइमलाइन की अब चर्चा करते हैं, देखते हैं कि कहां से चला सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट और कहां तक आ गया। दोस्तों, हर एक्ट की कुछ ना कुछ हिस्ट्री होती है, हर एक्ट किसी वजह से बनाया जाता है, हर एक्ट, अम, अ, कोई ना कोई पर्पस होता है जिसके वजह से बनाया जाता है। तो सबसे पहले देखते हैं ये एक्ट का पर्पस क्या है। भाई ये एक्ट क्यों बनाया गया, इस एक्ट की जरूरत क्या है। सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट, हम ये, अ, सेलिंग करते हुए, अ, गुड्स में जो सेल परचेस करते हैं, इसके हमें, अ, नियम के कायदे कानूनों की जरूरत क्या है, अ, ये देखने से पहले आओ सबसे पहले देखते हैं ये एक्ट पहले हुआ क्या करता था। तो ये एक्ट सबसे पहले इंडिपेंडेंट एक्ट नहीं था, ये एक्ट कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का ही एक हिस्सा था, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का ही एक पोर्शन था सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट, और ये अलग से एक्ट नहीं था। तो भाई, अम, पहले, अ, के ज़माने में हो सकता है सेल्स ऑफ गुड्स को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस ना दी जाती हो, तो उस ज़माने में सेल्स ऑफ गुड्स को हमने पार्ट बना दिया कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का ही। तो पहले के ज़माने में ये वाला जो एक्ट था वो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का ही पार्ट था, ये एक अलग से एक्ट नहीं था। तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में ही सेक्शंस डाल दिए गए थे जहां पर अ, <clears throat> सेल्स की, गुड्स के सेल्स की भी बात करी गई थी, और हमने अपने अर्लियर सेशंस में कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की डिटेल में चर्चा करी है और जाना है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के एसेंशियल एलिमेंट्स क्या होते हैं, एसेंशियल सेक्शंस क्या होते हैं। तो अर्स्टवाइल मतलब पहले, पहले कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का ही एक एसेंशियल पार्ट होता था सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट। तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का ही एक, um, एसेंशियल इंग्रेडिएंट होता था सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट। 1872 की ये बात थी। अब हुआ ये कि 1930 में हमने रियलाइज किया, मतलब गवर्नमेंट ऑफ INDIA ने रियलाइज करा कि नहीं भाई नहीं, सेल्स ऑफ गुड्स तो एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रांजैक्शन है जो कि, अम, अ, किसी भी बिजनेसमैन को इफेक्ट करता है। वाई ओनली बिजनेसमैन, ये तो एक नॉर्मल पर्सन को भी इफेक्ट करता है, किसी भी इंडिविजुअल को इम्पैक्ट करता है, क्योंकि गुड्स का खरीदना बेचना तो हर कोई करता है। अरे भाई आप भी गुड्स को खरीदते और बेचते हैं, आप भी गुड्स में, अम, अ, डील करते हैं, आप भी गुड्स को, अ, बाजार में जाते हैं खरीदते हैं, आप दुकानदार से बोलते हैं मुझे गुड्स खरीदने हैं, तो ये काम तो आप भी करते हैं। तो गवर्नमेंट ने रियलाइज करा how important is sales of goods transaction. और जैसे ही गवर्नमेंट ने रियलाइज करा कि कितना इंपॉर्टेंट है सेल्स ऑफ गुड्स की ट्रांजैक्शन, गवर्नमेंट ने बना दिया एक सेपरेट एक्ट जिसका नाम दिया Indian sale of goods act 1930। अब भाई ऑब्वियस सी बात है, जो सेक्शन 1872 के कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में ऑलरेडी जुड़े हुए थे, अम, अ, अ, सेल्स ऑफ गुड्स के, उन्हें रिपील कर दिया गया, मतलब उन्हें खत्म कर दिया गया। ऑब्वियसली एक ही लॉ की दो जगह थोड़ी बात होगी, एक ही ट्रांजैक्शन की हम दो जगह थोड़ी बात करेंगे, सिर्फ एक जगह बात करेंगे। तो फिर उन सेक्शंस को जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में लिखे हुए थे उन्हें रिपील कर दिया गया, उन्हें ओवर रूल कर दिया गया और कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को एक इंडिपेंडेंट एक्ट, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से हट के सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट को एक इंडिपेंडेंट एक्ट बना दिया गया। तो जो 1930 में एक मेजर इवेंट हुआ सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट से रिलेटेड, वो ये हुआ, sections of the contract act 1872 related with sales of goods were repealed, उनको खत्म कर दिया गया, and separate act was created as, uh, uh, named as the Indian Sales of Goods Act 1930। अच्छा, इसका जन्म दिवस कब है भाई? हैप्पी बर्थडे हम कब मनाएंगे अपने सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट का? हम हैप्पी बर्थडे मनाएंगे 1 जुलाई 1930। So this act came into force on 1st July 1930 and this is the date of birth of this particular act, Sales of Goods Act. ऐसा ना सोचना कि 1930 से पहले सेल्स ऑफ गुड्स पे कोई नियम, कानून, नियंत्रण, कंट्रोल था ही नहीं। अरे नहीं भाई नहीं, तब भी था कंट्रोल, तब भी था रेगुलेशन, बस इतना सा फर्क था कि वो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में इंक्लूड हुआ हुआ था, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के साथ हम उसको देखते थे। अब हमने उसे सेपरेट कर दिया, अब हमने उसे एक अलग एक्ट बना दिया क्योंकि उसकी इंपॉर्टेंस इतनी ज्यादा है। सर ऐसी क्या इंपॉर्टेंस है इसकी? मैं अभी आप 5 मिनट दो मुझे, मैं आपको बताऊंगा क्या इंपॉर्टेंस है इस पर्टिकुलर एक्ट की, which is known as the sales of goods act 1930। अच्छा, तीसरा जो इंपॉर्टेंट माइलस्टोन या तीसरा जो इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ हमारे सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट के, अम, अ, जीवन काल में, जीवनचर्या में, वो हुआ 1963 में। भाई हमने रियलाइज करा कि हमारे किसी भी एक्ट के आगे इंडियन वर्ड नहीं यूज्ड हुआ है। हम जनरली इंडियन वर्ड यूज करने से अवॉइड करते हैं क्योंकि अननेसेसरी हम एक वर्ड ऐड कर रहे हैं। भाई ऑब्वियस सी बात है, INDIA में अगर ये एक्ट पास हुआ है तो ये इंडियन ही होगा, ये यूके में एप्लीकेबल नहीं होगा, ये पाकिस्तान में एप्लीकेबल नहीं होगा, ये बांग्लादेश में एप्लीकेबल नहीं होगा। तो हमने 1963 में ये एक्ट जो बना था 1930 में, इसके अंदर से इंडियन वर्ड को गायब कर दिया और इस एक्ट का रीनेम हो गया सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट 1930। तो ये जो सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट जो रीनेम किया गया उसको रीनेम करा गया 22 सितंबर 1963 को। सो ये तीन मेजर इवेंट्स हैं जो, अ, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट के जीवन काल में आए और जिनकी वजह से सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में कुछ तब्दीलियां आई। तो देखो एक बात ध्यान रखना, नाम जरूर चेंज हुआ 63 में, लेकिन हम डेट ऑफ बर्थ इसकी पक्का 1930 ही मानेंगे। ऐसा नहीं कि नाम सर उस समय आया तो फिर नाम अगर उस समय आया तो सर आपको, अम, मानना चाहिए कि एक्ट भी उसी समय आया। नहीं भाई नहीं, नाम चेंज जरूर हुआ है बट एक्ट पैदा कब हो गया था? एक्ट पैदा हो गया था 1930। कितने लोग, अम, आप, अ, टाइम्स ऑफ INDIA उठा के देखो, नव भारत टाइम्स उठा के देखो, कोई भी न्यूज़पेपर उठा के देखो, उसमें नेम चेंज का एक कॉलम होता है। कितने लोग अपने जीवन काल में अपना नाम चेंज करते हैं? बहुत सारे लोग, अम, अ, नाम चेंज करते हैं। क्या इसका मतलब यह है कि उनका जन्म उसी दिन हुआ जिस दिन नया नाम आया? नहीं भाई नहीं, जन्म हो गया था 1930, नेम चेंज हुआ 1963। That is why the origin of this particular act which is known as the Sales of Goods Act will be year 1930 only. आप ये कभी नहीं कहोगे कि इसका जो ओरिजिन हुआ वो 1963 में हुआ, क्योंकि 1963 में मियरली नेम चेंज हुआ, नेम को हमने कन्वर्ट करके कुछ और नेम रखा। चलो अब सर इस एक्ट की जरूरत क्या है? What is the purpose of this particular act? इस एक्ट की, अ, अ, हमें आवश्यकता क्या है, हमें नीड क्या है, हम क्यों इस, अ, अ, एक्ट को, अ, यूटिलाइज करें, हम क्यों इस एक्ट को पढ़ें, हम क्यों इस एक्ट की जरूरत हमें क्या महसूस हो रही है वो बताइए सर। सर, अ, अ, कोई रीजन ही रहा होगा, फालतू में तो कोई एक्ट लाता नहीं, एक्ट लाने के पीछे कोई ना कोई रीजन रहा होगा। रीजन क्या होगा? डिस्प्यूट, दो लोगों के बीच में लड़ाई, हमने बेसिक्स में पढ़ा था, लड़ाई ही किसी एक्ट की, किसी लॉ की जननी होती है, किसी एक्ट की, अ, अ, जो मदर होती है या जो रिक्वायरमेंट होती है वो आती है लड़ाई से। तो कुछ ना कुछ जरूर डिस्प्यूट रहा होगा, बिल्कुल भाई कुछ ना कुछ तो डिस्प्यूट रहा होगा। तो अब जरा नाम पढ़ के मुझे बता सकते हो किन दो लोगों के बीच में डिस्प्यूट रहा होगा, किन दो लोगों के बीच में डिस्प्यूट रहा होगा? Dispute between buyer and seller. Ji sir, ये एक्ट फोकस करेगा उन ट्रांजैक्शन पे जहां पर दो लोग इन्वॉल्व हैं, एक बायर और एक सेलर। अच्छा आप सुनना जरा, मेरे पास 40,000 रुपीस थे, मुझे एक एसी लाना था, मैं एसी लाया, मैं खरीद के अपने घर में लगा लिया।
क्या ये एक्ट मेरे पे अप्लाई करेगा? हाँ सर, एक्ट मेरे पे अप्लाई करेगा। आपने सेल की ट्रांजैक्शन करी है, मतलब ऑब्वियसली परचेज बायर के लिए हो जाएगी परचेज, सेलर के लिए होगी सेल, एक ही बात है। ठीक है सर, बात समझ में आई। अच्छा आप सुनना, मेरे पास फोर्टी थाउजेंड रुपीज नहीं थे, मैं दुकानदार के पास गया, मैंने दुकानदार से कहा अरे भाई सुन, मैं बहुत गरीब आदमी हूं, मेरे पास पैसे नहीं हैं, क्या तुम मुझे लीज पे, क्या तुम मुझे किराए पे एसी दे सकते हो? दुकानदार ने कहा हाँ, हम तुम्हें किराए पे एसी दे सकते हैं, भाई किराया लगेगा आठ सौ रुपए महीना। हमने कहा ठीक है। उसने अपनी भाई कैलकुलेट करा होगा, पांच साल ऑन एन एवरेज एसी चलता है, पांच साल चालीस हजार रुपए पांच साल में डिवाइड कर दिए, अपना प्रॉफिट ऐड किया। उसने कहा भाई आठ हजार रुपए हम हर साल का किराया लेंगे, ऑब्वियसली हम थोड़ा सा प्रॉफिट भी ऐड करेंगे उसमें, अपना हमारा भी तो शेयर होगा थोड़ा सा एक्स्ट्रा उसमें। तो ये ट्रांजैक्शन आप कौन सी बन गई? क्या ये सेल है या ये लीज है? क्या ये सेल है या ये लीज है? सर ये लीज है। अब बताओ जरा, अगर डिस्प्यूट आया मेरे और दुकानदार के बीच में, क्या मैं इस वाले एक्ट की शरण ले सकता हूं? आंसर इज नो। अब की बार मैं इस वाले एक्ट की शरण नहीं ले सकता। अब की बार ये वाला एक्ट मेरे लिए इररेलेवेंट है, क्योंकि ये वाला एक्ट सिर्फ और सिर्फ किस ट्रांजैक्शन पे अप्लाई करेगा? सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट पे अप्लाई करेगा। ये कतई लीज की ट्रांजैक्शन पे अप्लाई नहीं करेगा, ये कतई हायर परचेज की ट्रांजैक्शन पे अप्लाई नहीं करेगा, ये कतई किसी भी और तरह की ट्रांजैक्शन पे अप्लाई नहीं करेगा जो सेल के अलावा हो। तो हमने आप पढ़ा था what's in the name, many things are there in the name, many demarcations are there in the name, many proof of um, uh, uh, the existence, the characteristics, the responsibility are there in the name. So name एक बहुत बड़ा इंडिकेटर होता है, बहुत सारी चीजों को इंडिकेट करता है। सबसे पहला इंडिकेशन सेल ट्रांजैक्शन को। सेल ट्रांजैक्शन मींस डिस्प्यूट होगा किसके बीच में? बायर सेलर के बीच में जो भी डिस्प्यूट होगा वो डिस्प्यूट हमारा कौन से एक्ट से गवर्न होगा? वो एक्ट से गवर्न होगा सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट। अब सवाल ये उठता है सर, सब्जेक्ट मैटर क्या होना चाहिए डिस्प्यूट का? Subject matter of dispute should be goods. भाई मैं गया दुकानदार, मैं गया आ, बार्बर के पास हेयर कट कराने, मेरे बाल बहुत बड़े बड़े हो गए, अभी भी वैसे काफी बड़े हैं, चलो कुछ दिनों में कराऊंगा हेयर कट। आ, मैं गया बार्बर के पास, बार्बर से मैंने कहा भाई मुझे हेयर कट लेना है, ठीक है हेयर कट दो। हेयर कट उसने दिया और उसने बड़ा ही वाहियात सा कटोरा कट कर दिया। कटोरा कट मतलब मशरूम जैसा मैं लग रहा था, ऐसे कटोरा रखा और चारों तरफ से काट दिया और बिल्कुल छोटा छोटा कर दिया, बीच में कुछ भी नहीं आ, काटा। अजीब सा हेयर स्टाइल हो गया मेरा, बहुत वियर्ड। अब मुझे करना है उस वाले बार्बर के अगेंस्ट केस, मुकदमा करना है। अरे सर छोटी सी बात है छोड़ो। हाँ माना छोटी सी बात है, लेकिन मैं तो नहीं छोड़ रहा, मुझे तो मुकदमा करना है। उसने मेरे साथ गलत किया, उसने सर्विसेज मेरे को गलत दी, मुझे नहीं, मुझे तो आ, आ, केस करना है। अरे सर छोड़ो, बेचारा गरीब आदमी दो वक्त की रोटी कमाता है, बार्बर गरीब आदमी। अरे गरीब आदमी नहीं था, मैं गया था गीतांजलि स्टूडियो, बहुत महंगा, एक तो पैसे पूरे ले लिए, ऊपर से हेयर कट भी ठीक से नहीं करा। अच्छा सर, अब अगर आप उन्मादा ही हो कि हाँ आपको आ, आ, कोई ना कोई केस करना है उस बंदे के अगेंस्ट, बार्बर के अगेंस्ट, तो ठीक है सर कर दो केस। अब बताना क्या मैं केस इस एक्ट के अंदर कर सकता हूं उस बार्बर पे? आंसर इज नो। क्यों? क्योंकि the subject matter of the dispute should be goods. यहां पर मेरे केस में subject matter of the dispute was services. अरे भाई मुझे सर्विसेज का जो झगड़ा है वो मुझे सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में कोई भी काम नहीं करेगा, तो सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट की मैं शरण नहीं ले सकता, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट की शरण नहीं ले सकता, तो फिर मुझे कोई और एक्ट की शरण लेनी पड़ेगी। वो कौन सा एक्ट है सर जिसकी शरण लेनी पड़ेगी? भाई मुझे नहीं पता, हम तो अभी सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट पढ़ रहे हैं, तो मैं तो सिर्फ तुम्हें वो वाले प्रोविजन बताऊंगा जो सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट से इंपैक्ट करेंगे। मैं तुम्हें अभी और कोई भी प्रोविजन डिस्कस नहीं करूंगा अपनी पूरी की पूरी क्लास में। ठीक है सर, मत करो। तो दो बात समझ में आई। पर्पस क्या है? पर्पस है डिस्प्यूट। डिस्प्यूट किसके बीच में होना चाहिए? बायर सेलर के बीच में होना चाहिए। दूसरी बात, सब्जेक्ट मैटर ऑफ डिस्प्यूट क्या होगा? गुड्स होगा सब्जेक्ट मैटर ऑफ डिस्प्यूट, तो ही ये वाला एक्ट इन्वोक कर सकते हो, अदरवाइज आप ये वाला एक्ट इन्वोक नहीं कर सकते। अब सर ये बताइए, आपने तो बड़ा बेसिक सा एग्जांपल दिया, सर डिस्प्यूट क्या हो सकता है सेल के ट्रांजैक्शन में? आपने पैसे दिए, हाँ जी, दुकानदार ने आपको सामान दिया, हाँ जी, सामान लेके अपने घर चले गए, आप सामान को कंज्यूम कर रहे हो, खा रहे हो, अपने घर में मस्ती से आम, सामान को एंजॉय कर रहे हो। Sir what kind of disputes can arise in a sale transaction? Okay, बहुत सिंपल है भाई। आपने दुकानदार को बोला कि सुनो दुकानदार, आपने सपोज फर्नीचर बनवाया, फर्नीचर बनवाने के बाद आपने दुकानदार को कहा सुनो दुकानदार, ये फर्नीचर जो तुमने अभी मुझे बना के दिया है ये जरा मेरे घर तक पहुंचवा देना। दुकानदार ने पहले तो मना किया, नहीं नहीं सर हम घर तक नहीं पहुंचवाते, आप अपनी गाड़ी में रखिए और घर पे अपने ले जाइए। चलो मैंने कहा ठीक है भाई गाड़ी में रख लेते हैं, घर पे ले जाते हैं। सिचुएशन नंबर वन, मैं वो चीज गाड़ी में अपने रख के खुद अपने घर पे ले जा रहा था। सडनली बीच में एक्सीडेंट हुआ मेरा और मेरा पूरा फर्नीचर टूट के तहस नहस हो गया। सवाल ये उठता है कि जब गुड को मैं या मेरा कोई आदमी ट्रांसफर कर रहा था मैन्युफैक्चरर के पास से मेरे घर पे, अगर वो आदमी मेरा था तो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी हुई? लॉस बियर करने की। तुम कहोगे सर ऑब्वियसली हमारी हुई। चलो ये तुमने अभी लॉजिकल आंसर दिया है मुझे, लीगल आंसर कुछ और हो सकता है, तुमने अपने लॉजिक से दिया है, ठीक है, मान लिया तुम्हारे लॉजिक से। ओके, ऑप्शन नंबर टू, सर उसने बोला, उस बंदे ने बोला कि आ, आ, सर ये आप कैसे ले जाओगे? अच्छा आप नहीं ले जाना चाहते, आप मुझे पांच सौ रुपए हजार रुपए एक्स्ट्रा दे दो, मैं अपना बंदा भेजता हूं और वो आपके घर पे डिलीवर करा देगा माल को। आपने कहा ठीक है भाई, आप अपना बंदा भेज दो, मैं आपको एक्स्ट्रा पेमेंट कर दूंगा। ड्यूरिंग ट्रांजिट जो गुड्स थे वो टूट गए, खराब हो गए। अब किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लॉस बियर करने की? आप कहोगे सर लॉजिकली दुकानदार की। हाँ हो सकता है ये जवाब हो लॉजिकली दुकानदार की। अब तीसरा सिचुएशन सुनना। तीसरा सिचुएशन ये कि भाई जब माल ट्रांसपोर्ट हो रहा था तब आपने कहा कि ट्रांसपोर्ट तो आप करें, आप अपनी रिक्शा देखें, लेकिन मेरा भी एक बंदा उस रिक्शा में बैठा होगा। आप रिक्शा में करें, रिक्शा में मेरा भी बंदा, मतलब जो बायर है उसका भी बंदा बैठा होगा। तो रिक्शा, रिक्शे के ऊपर सामान, रिक्शे वाला तो दुकानदार का, आपका भी एक बंदा उसमें बैठा था। अब तो दोनों मिक्स हो गए, आपका भी बंदा बैठा था, उसका भी बंदा है। अब अगर सामान टूटा फूटा तो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी? अब बताओ, कॉम्प्लेक्स हो गया ये वाला सिचुएशन। अब रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी दोगे, अब लॉस कौन बियर करेगा ये बताओ। तो इस तरह की कॉम्प्लेक्स ट्रांजैक्शंस, कॉम्प्लेक्स ट्रांजैक्शंस मतलब सेल परचेज, एक तो इजी, जो आप इजी सेल्स परचेज करते हो तो बहुत इजी है, ठीक है। आप दुकान पे गए, आपने सामान लिया और आपने आम, आ, आ, अपने घर आ गए, तो बहुत इजी ट्रांजैक्शन है। बट अगर आप बिजनेस WORLD में देखो तो भाई बिजनेस WORLD में डिलीवरी से लेकर उसमें कुछ अगर आपको चीजें चेंज करवानी है, जैसे आपको, आ, आपने बोला कि ये फर्नीचर जो है ना इसका वार्निश करा के, मैं पैसे तो मैं पूरे देके जा रहा हूं, आप इस फर्नीचर को वार्निश करवा के रखना, वार्निश करवा के आप ये फर्नीचर मुझे भेजना मेरे घर पे। जब वार्निश हो रहा था आपने पैसे पूरे दे दिए, सेल ट्रांजैक्शन हो गई। वार्निश कराते हुए रात को आग लग गई गोडाउन में और सारा का सारा फर्नीचर जल गया, आपका भी जल गया। तो दुकानदार पता है क्या कहेगा? दुकानदार कहेगा अरे सर ये तो आपने कल खरीद लिया था, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लॉस की आपकी है। आप क्या कहोगे? अरे ना भाई ना, ये तो तुमने रखा हुआ था अपने गोडाउन में, हाँ खरीद मैंने लिया था, ओनरशिप मेरे पास ट्रांसफर हो गई थी, लेकिन गोडाउन में किसके रखा था? तुम्हारे रखा था, तो तुम लॉस बियर करो। इस तरह के डिस्प्यूट कि सेल को हम कब मानने की सेल हो गई। एक होता है पैसे देना, पैसे तो आपने दे दिए, लेकिन क्या उसे सेल माना जाएगा? पैसे देना सेल माना जाएगा? क्या डिलीवरी सेल माना जाएगा? तो इस तरह के तमाम डिस्प्यूट जो अराइज होते हैं उन सारे के सारे डिस्प्यूट को कौन, अम, अ, रिजॉल्व करेगा हमारे लिए? Sales of goods act. अच्छा, आजकल एक बड़ी मस्त चीज होने लगी है भाई, मुझे बहुत ज्यादा मजा आता है इन वाली इस चीज के लिए। और जब ये शुरू हुआ था ना <clears throat> तो, तो लोगों ने इसे बहुत मिसयूज भी किया। अच्छा, तभी क्यों आज भी लोग बड़ा मिसयूज करते हैं, स्पेशली जो यंग जनरेशन है वो इस फैसिलिटी को बड़ा मिसयूज करती है। मैं आपको बताता हूं फैसिलिटी क्या है। फैसिलिटी है अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, जितने भी ONLINE पोर्टल्स हैं, ये एक ऑप्शन देते हैं अपने यूजर्स को कि आप सेल करना, मतलब आप परचेज करना 15 दिन के अंदर अंदर, ट्राई करना, पहनना, यूज कर लेना, लेकिन 15 दिन के अंदर अंदर अगर आपने इसे रिटर्न कर दिया, हम आपके पूरे पैसे वापस दे देंगे, पूरे के पूरे पैसे वापस दे देंगे। अब इन 15 दिन के अंदर अगर किसी ने इसे पहना, यूज किया और वो किसी फंक्शन में गया, पार्टी में गया, कहीं भी उसने एंजॉय किया, तो हाँ कर सकता है, करते हैं, अ, लेकिन ऑब्वियसली वो गंदा हो जाएगा तो फिर, अ, अ, आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएगी। बट ये एक फैसिलिटी है, इस फैसिलिटी का नाम है सेल ऑन अप्रूवल और रिटर्न बेसिस। या तो अप्रूव कर दो या रिटर्न कर दो। अब सोचना जरा, जब sale on approval and return basis है, मतलब जब सेलर को यही नहीं पता कि ये माल बिका है, पैसे तो आ गए लेकिन ये माल बिका है या 15 दिन बाद वापस आ जाएगा, जब सेलर को खुद ये बात नहीं पता, तब क्या आप सही मायनों में बोल सकते हो कि ये सेल हुई है? और सपोज अगर इन 15 दिन के अंदर गुड डिस्ट्रॉय हो गया, सेल अगर नहीं हुई और गुड डिस्ट्रॉय हो गया, तो ओनरशिप किसकी? अमेजॉन की या आपकी जो ये प्रोडक्ट यूज कर रहा है? तो इस तरह की बहुत कॉम्प्लेक्स ट्रांजैक्शंस बिजनेस मैन को फेस करनी पड़ती है, बिजनेस कम्युनिटी को फेस करनी पड़ती है, रिटेलर्स को फेस करनी पड़ती है, दुकानदारों को फेस करनी पड़ती है। अब एक क्लासिक आपको एग्जांपल देता हूं भाई, आर्ची स्टोर पे अगर आप जाओ, आर्ची स्टोर या किसी भी, अ, फैंसी, अ, स्टोर पे जहां पर कुछ कांच की आइटम्स रखी हो या कुछ डेकोरेटिव आइटम्स रखी हो, तो वहां ना एक स्लिप लगी हुई होती है, if broken it will be considered as sold. अगर आपने वो कांच की चीज उठाई, आप देख रहे थे और सडनली आपके हाथ से गिर गई, तो हम कंसिडर कर लेंगे कि ये बिक गई। अब हम ये भी देखेंगे, देखो लड़ाई मत करना जाके, कल को ये मत करना कि अरे सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में तो ऐसा कुछ नहीं लिखा तो तुम ये नहीं कर सकते, हम तुम्हारा सारा दुकान के माल तोड़ देंगे, ऐसा मत करना, बहुत पिटाई होगी। लेकिन हम ये भी देखेंगे कि क्या ये जो लिखा होता है इसकी लीगल सैंक्टिटी है, क्या ये जो लिखा है इस तोड़ने को सेल माना जा सकता है, क्या सेलर आपसे पैसे ले सकता है? हम ये चीज भी देखेंगे इस एक्ट के तहत, क्योंकि दोस्तों ऐसे तो कल को क्या होगा, क्योंकि, अ, लोग समझते हैं हम लॉ मेकर्स हैं, कल को क्या होगा, दुकानदार कहेगा if you see my product I will consider it as sold. अगर आपने मेरा प्रोडक्ट देखा, देख भी लिया, शो विंडो में लगा था, देख लिया आपने, अ, सपोज उसका डिब्बा खोल के डिब्बा मंगा लिया, अम, अ, और आपने उसको, अ, अ, देख लिया, चारों तरफ ऐसे टटोल के देख लिया, I will consider, consider it, it as sold. क्या ऐसा संभव है? क्या ऐसा मुमकिन है? देखो लॉजिकली आंसर मत देना, तुम लॉजिक से तो अपने आंसर दे सकते हो कि हाँ सर ये होना चाहिए, मैं तुम्हें लीगल आंसर दूंगा। फिर हम देखेंगे कि हमारा लॉजिक और जो लॉ में लिखा है वो दोनों कैसे आपस में कोरिलेट होते हैं, कैसे आपस में इंटर रिलेट होते हैं। कई कई जगह हमारे लॉजिक और जो लॉ में लिखा है वो आपस में कोरिलेट नहीं होंगे, ऐसा भी सिचुएशन आएगा, लेकिन we can't do it, we can't help it, we can't do anything about it, because whatever is written in the law is final, is absolutely concrete, it can not be changed. So हाँ, लॉजिकली कई बार चीजें हम सोचेंगे सर ये ऐसा नहीं होना चाहिए था, प्रॉब्ली सर ये वाला सेक्शन इस तरह लिखा जाना चाहिए था, आप ऐसी बातें डेफिनेटली सोचोगे, um, uh, गोइंग फॉरवर्ड, बट हम कुछ नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमारा जो लॉ में लिखा है वही चीज फाइनल है। तो आ जाओ जरा अपने मॉड्यूल में एक बार पढ़ते हैं purpose and history of this act.
So this act regulates the sales of goods that are bought and sold between a buyer and a seller. So purpose क्या है इस वाले एक्ट का? इस वाले एक्ट का पर्पस है कि ये रेगुलेट करेगा SALES OF GOODS। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ये सिर्फ गुड्स को ही, um, रेगुलेट करेगा, SALES OF GOODS को ही ये, uh, कंसिडर करेगा, SALES OF GOODS को ही ये देखेगा that are bought and sold, जो कि खरीदे और बेचे गए हैं, between a buyer and a seller, seller और बायर के बीच में जो खरीदे या बेचे गए हैं। Sale is the most common transfer in business affected by contract of sale. So sale एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत बेसिक, um, uh, ट्रांजैक्शन है ट्रांसफर की, uh, जो हर बिजनेसमैन करता है। बिजनेसमैन ही क्यों, इंडिविजुअल भी करता है, इंडिविजुअल ही क्यों, पार्टनरशिप, प्रोप्राइटरशिप, किसी भी तरह का अगर आप, um, uh, कॉन्स्टिट्यूशन ले लो बिजनेस का, वो सब ये ट्रांजैक्शन को करते हैं। This act details out the rights and duties of the seller and the buyer in the transaction of sale. तो बायर की क्या राइट्स हैं, बायर की क्या ड्यूटीज हैं और सेलर की क्या राइट्स हैं, सेलर की क्या ड्यूटीज हैं, हम उस, अम, अ, एस्पेक्ट को इस वाले, अ, डे-, अ, चैप्टर में कवर करेंगे। तो ये एक्ट हमें बताएगा rights and responsibility of the seller and the buyer. तो सेलर को क्या-क्या चीज़ों का ध्यान देना चाहिए, बायर को क्या-क्या चीज़ों का ध्यान देना चाहिए एक ट्रांजैक्शन ऑफ सेल में, और कैसे वो दोनों अपनी ड्यूटीज और रिस्पॉन्सिबिलिटीज को निभाएँगे, ये हमें ये वाला एक्ट बताएगा। Brief history of this act is and as under. Before the enactment of the Sales of Goods Act 1930, the transactions related to sale and purchase of goods were regulated by the Indian Contract Act 1872. तो जैसा मैंने आपको बोर्ड पे एक्सप्लेन किया था कि ये एक्ट आने से पहले इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 में ही SALES OF GOODS का, um, uh, सेक्शन डला हुआ था। अब उसको हमने जब देखा कि इतना इंपॉर्टेंट है SALES OF GOODS ACT, हमने वो सेक्शन को वहाँ से रिपील कर दिया, हमने उस सेक्शन को वहाँ से हटा दिया और अलग से एक एक्ट बना दिया जिसका हमने नाम रखा Indian Sales of Goods Act. In 1930 section 76 to 123 of the Indian Contract Act were repealed, मतलब खत्म कर दिए गए, and a separate act called Indian Sales of Goods Act 1930 was passed. It came into force on thirty-first, uh, on 1st July 1930. Birthday of this, uh, act will be celebrated on 1st July 1930. With effect from 2nd September 1963, the word Indian was also removed. Now the present act is called the Sales of Goods Act 1930. तो ये एक्ट की ये हिस्ट्री है। अच्छा, एक आपको मैं, अ, इंपॉर्टेंट चीज बता दूँ भाई, ये एफ वाई के सेक्शन है। एफ वाई के सेक्शन कौन से सेक्शन होते हैं? एफ वाई के सेक्शन वो वाले सेक्शन होते हैं जो हमें एग्जाम पर्सपेक्टिव से याद नहीं करने, जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस वो आपकी इंफॉर्मेशन के लिए है, तो आपको याद नहीं करना। ये जो हिस्ट्री मैंने आपको बताई है SALES OF GOODS ACT की, आपको याद नहीं करनी। ये हिस्ट्री सिर्फ और सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए है, एग्जाम में इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। ठीक है सर, बात समझ में आ गई। तो सर अब बताइए कहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा? भाई जो मेन सेक्शंस हैं वहाँ से एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। आओ मेन सेक्शंस को स्टार्ट करते हैं। सेक्शन 1 टाइटल एंड एप्लीकेबिलिटी, मैंने आपको बताया था सेक्शन 1 हर एक्ट का चाहे वो कोई भी एक्ट हो, चाहे वो इनकम टैक्स एक्ट हो, कंपनीज एक्ट हो, जीएसटी एक्ट हो, कोई भी एक्ट हो, उन सब का जो सेक्शन नंबर 1 होता है वो होता है the title and applicability. So इस एक्ट का भाई टाइटल क्या है हमें पता है, इस एक्ट का टाइटल है the sales of goods act 1930। आओ देखते हैं फुटनोट 1 क्या कहता है। फुटनोट 1 कहता है Shakespeare says what's in the name, is it true? लिखो यहां पर जरा, not true, because name of the act tells about the subject of the act. तो नहीं, ये बात बिल्कुल गलत है। What's in the name, name में कुछ नहीं रखा, नेम बेकार की चीज होती है, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि जो नाम है वो ट्रू एसेंस क्या है उस एक्ट का, ट्रू ऑब्जेक्टिव क्या है उस एक्ट का, वो बताता है। सो, बिल्कुल भी uh, ये चीज रेलेवेंट नहीं है। ठीक है सर, अब आ जाओ जरा सेक्शन 2 पे चलते हैं। सेक्शन 2 मैंने आपको बताया है, याद करने की जरूरत ही नहीं है, डेफिनेशन ही होगा हमेशा, हमेशा डेफिनेशन होता है सेक्शन नंबर 2। ठीक है sir, section 2 of the act defines various terms used in the act, they are as under. अच्छा, सेक्शन 2 करने से पहले आओ जरा एप्लीकेबिलिटी भी एक बार देख लें। It extends to whole of India except state of Jammu and Kashmir. So ये जो एक्ट है ये पूरे INDIA पे अप्लाई करता है, बस state of Jammu and Kashmir पे अप्लाई नहीं करता। सर सेक्शन 370 अभी अभी रिपील हुआ है, आर्टिकल 370 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन रिपील हुआ है, क्या उसके बाद भी आ, ये वाला एक्ट अभी भी जम्मू एंड कश्मीर पे अप्लाई नहीं करेगा? भाई गवर्नमेंट ने अब तक सिर्फ 37 एक्ट्स हैं जिनको नोटिफाई किया है जो जम्मू एंड कश्मीर पे अप्लाई होंगे। हाँ, सब्सिक्वेंटली गवर्नमेंट और भी सेक्शंस को डेफिनेटली नोटिफाई करेगा और सब्सिक्वेंटली ये भी जम्मू एंड कश्मीर पे अप्लाई होगा, बट एज ऑफ नाउ ये जम्मू एंड कश्मीर पे अप्लाई नहीं करता। Next, it shall come into force on first day of July 1930। Birthday, happy birthday कब है हमारे इस वाले एक्ट का? हैप्पी बर्थडे है first of July 1930। This is the date when this section came into force. आओ अब चलते हैं डेफिनेशन पे। डेफिनेशन मतलब आ, सर कुछ जो टर्म्स हम सेक्शन में यूज करेंगे, एक्ट में यूज करेंगे, उन आ, उन टर्म्स को हमें आ, पहले से डिफाइन कर लेना चाहिए। हाँ भाई हाँ, उनको हमें डिफाइन कर लेना चाहिए। तो सबसे पहली जो टर्म है जिसको हम यूज करेंगे अपने सेक्शन में, वो टर्म है buyer. What do you mean by a buyer? Buyer is a person. अब देखना बायर क्या, तुम जनरल अगर इसका मतलब समझो तो हमें पता है सर, खरीदार, जो गुड्स को खरीदे, that is known as a buyer. Buyer है खरीदार, गुड्स का, गुड्स का खरीदार, उसे कहते हैं बायर। लेकिन जरा ध्यान से डेफिनेशन को पढ़ना, buyer means a person who buys और अग्रीज टू बाय।
ध्यान देना, अगर आपने बाय करा, खरीद लिया आपने कोई चीज अपने घर ले आए और आप उसे यूज कर रहे हो तो आप बायर हो ही हो। लेकिन अगर आपने किसी दुकानदार को यह कह दिया कि हाँ मैं इसको बाय कर लूंगा, तू इसमें कुछ काम कर दे, या तू इसको किसी कंडीशन से, अ, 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 ठीक कर दे, या तू अपने गोडाउन से इसे मंगवा ले, तो भी आप बायर माने जाओगे। तो बायर दो तरह से बन सकते हो आप, या तो आप बाय कर लो, एक्चुअल एक्ट आपका बाय करने का, या फिर आप प्रॉमिस कर दो, अग्री कर लो बाय करने का, तो भी आप बायर माने जाओगे। भाई हम इसी, अ, चैप्टर में एक कंसेप्ट पढ़ेंगे, sale and agreement to sell. Sale and agreement to sell, वहां पर हम ये वाला कंसेप्ट यूज करेंगे कि अगर आप ऐसा अग्रीमेंट करते हो कि आपने अभी इमीडिएटली सेल नहीं करी बट सब्सिक्वेंटली आपने वादा कर दिया कि हाँ मैं ये सेल करूंगा और ये, अ, परचेज करूंगा, तो भी हम उसे, अम, अ, इफेक्टिव मानेंगे, तो भी आप पे ये लॉ अप्लाई हो जाएगा। तो वादा करना भी खतरनाक है, वादा करके आप मुकर नहीं सकते अपने वादे से। So buyer means a person who buys और अग्रीज टू बाय गुड्स। अच्छा, अ, उसका सेम मतलब क्या होगा? Seller means a person who sells और agrees to sell the good. तो या तो पर्सन सेल करे या अग्री कर ले कि मैं ये गुड्स बेचूंगा, तो वो सेलर माना जाएगा। ठीक है सर। नेक्स्ट, डिलीवरी। अब सारा झगड़ा ही भाई डिलीवरी का है। अगर डिलीवरी हो गई हमारे, अ, सर से स्यापा मुखिया, स्यापा खत्म, डिलीवरी हो गई। लेकिन अगर डिलीवरी नहीं हुई और ट्रांजैक्शन हो गई और बीच में खुदा ना खास्ता कोई गड़बड़ी हो गई, किसी भी तरह का ऐसा एक्ट हो गया जिसकी वजह से गुड्स डिस्ट्रॉय हो गया, तो क्या होगा? तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस डिलीवरी वर्ड को डिफाइन करना कि डिलीवरी आखिर क्या होती है। Delivery means voluntary transfer of possession from one person to another person. तो जब भी ट्रांसफर होता है पोजेशन का, पोजेशन मतलब आप जो चीज होल्ड करते हो अपने पास, जब भी ट्रांसफर होता है पोजेशन का, अच्छा एक वर्ड यूज हुआ है वॉलंटरी। वॉलंटरी मीन जबरदस्ती नहीं, जबरदस्ती नहीं कर सकते आप अपने आप। वॉलंटरी जब भी पोजेशन ट्रांसफर होता है उसे मैं मानूंगा डिलीवरी। अगर आपने जबरदस्ती किसी के घर में जाके सामान पटक दिया, लो ये तुम्हारा सामान है तुम इसे यूज करो, मैं उसे डिलीवरी नहीं मानूंगा, मैं उसे सेल नहीं मानूंगा। जैसे DELHI में एक बड़ी फेमस जगह है दोस्तों, पालिका बाजार। पालिका बाजार में क्या होता है, वो आपका हाथ पकड़ लेते हैं जब आप सेल नहीं, आप परचेज नहीं कर रहे होते चीजें, वो आपका हाथ पकड़ लेंगे, अरे नहीं नहीं खरीदो खरीदो, वो आपकी जेब में डाल देंगे, पेन होगा तो आपकी जेब में डाल देंगे, टाई होगी तो आपको पहना देंगे, वो कहेंगे नहीं नहीं खरीदो खरीदो, रिस्ट वॉच होगी वो आपको पहना देंगे, खरीदो खरीदो। Voluntary act is delivery, forceful act is not delivery. So delivery means voluntary transfer of possession from one person to another person. जब एक पर्सन से दूसरे पर्सन पे वॉलंटरी ट्रांसफर होगा, um, uh, पोजेशन का, पोजेशन मतलब आपने जो चीज होल्ड करी हुई है अपने पास, उसका जब वॉलंटरी ट्रांसफर होगा उसे मैं नाम दूंगा डिलीवरी। नेक्स्ट और बड़ी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन, भाई ये डेफिनेशन इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि, um, इस पे एक पूरा लिटरेचर लिख सकते हैं। और ये डेफिनेशन है डेफिनेशन ऑफ गुड्स।
जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये एक्ट सिर्फ और सिर्फ गुड्स पे लगता है, ये सर्विसेज पे नहीं लगता, ये सिर्फ और सिर्फ गुड्स पे लगेगा। सर अब ये गुड्स होते क्या हैं, हम कैसे डिस्टिंग्विश करेंगे बिटवीन गुड्स एंड सर्विसेज, कैसे हम डिमार्केट करेंगे? आओ देखते हैं गुड्स की डेफिनेशन क्या है। मोस्ट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन, इसके आगे लिख लेना इंपॉर्टेंट। गुड्स मींस, धीरे धीरे करके पढ़ेंगे एक एक वर्ड आराम आराम से। Every kind of movable property. अच्छा रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ भाई, कुछ वर्ड्स मिले हैं। एवरी काइंड ऑफ मतलब हर प्रकार की मूवेबल प्रॉपर्टी। मूवेबल मतलब चलायमान प्रॉपर्टी, चलायमान मतलब जो एक जगह से उठा के दूसरी जगह पे रखी जा सकती हो। अरे चलायमान का मतलब नहीं जो चल के खुद जा सकती हो, नालायक। मुझे पता है तुम ये सोच रहे थे ना कि जो चल के खुद चले जाए, लैपटॉप यहां रखा है, लैपटॉप चल के वहां चला जाए, नालायक, ये नहीं। मूवेबल मतलब जो खुद मूव करे वो नहीं, मूवेबल मतलब जो उठा के दूसरी जगह पे आप रख सको उसे कहते हैं हम मूवेबल प्रॉपर्टी। तो देखना डेफिनेशन मुझे क्या कहती है। डेफिनेशन कहती है goods means every kind of, हर तरह की मूवेबल प्रॉपर्टी। मूवेबल मतलब जो एक जगह से दूसरी जगह रखी जा सके, other than actionable claims and money, and includes stocks, shares, growing crops, grass and things attached to or forming part of land which are agreed to be severed before sale or, um, under the contract of sale. अरे बाप रे सर, इतनी बड़ी डेफिनेशन, सर हम तो बिल्कुल कंफ्यूज हो गए। तो बिल्कुल भी कंफ्यूजन की बात नहीं है, मैंने गुड्स की डेफिनेशन को एक चार्ट के थ्रू यहां पर समझाया है, ठीक है। गुड्स की डेफिनेशन है सेक्शन टू सेवन, मैं सेक्शन का नाम भी यहां पर लिख देता हूं आपके रेडी रेफरेंस के लिए, सेक्शन टू सेवन। तो स-, आपके मन में एक सवाल उठता होगा, सर लॉ में हम सेक्शन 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 पढ़ते रहते हैं, इतने सारे पैराग्राफ पढ़ते हैं, सब सेक्शन पढ़ते हैं, क्लॉजेस पढ़ते हैं, सर क्या ये सेक्शन हमें याद करने हैं? देखो जो मेन सेक्शंस हैं, जो मेन, अम, अ, अ, पैराग्राफ्स हैं, जो मेन एलिमेंट्स हैं लॉ के, वो अच्छा रहेगा अगर आप याद करो। हालांकि अगर नहीं भी याद करोगे तो ऐसा नहीं है कि आपको बिल्कुल भी मार्क्स नहीं मिलेंगे या, अम, अ, बहुत ज़्यादा आपके मार्क्स कट जाएंगे, ऐसा नहीं है। लेकिन फिर भी रिकमेंडेशन हमेशा यही रहता है कि आपको याद करना चाहिए, अ, सेक्शंस जो मेन मेन है, सारे नहीं। तो मैं आपको कहूँगा बायर की डेफिनेशन का सेक्शन याद करो, सेलर का याद करो, गुड्स का याद करो। डेफिनेशन में से तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन के सेक्शन है जो याद कर लो, बाकी सारे याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है सर। तो देखो गुड्स का क्या मतलब है। सबसे पहली बात, गुड्स का मतलब है मूवेबल प्रॉपर्टी। मूवेबल मैंने आपको बताया चलायमान। मूवेबल का हिंदी अनुवाद अगर करें तो, अ, हिंदी में मूवेबल का मतलब है चलायमान, मतलब ऐसी चीज जो चल सकती है। इसको लिटरली मत लेना, <clears throat> जो चले अपने पैरों पे वो नहीं, जो चीज आप एक जगह से उठा के दूसरी जगह पे रख दो। तो अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, सर, आम, अलमारी, अलमीरा, क्या ये मूवेबल प्रॉपर्टी है? हाँ ये मूवेबल प्रॉपर्टी है। एसी, एसी क्या मूवेबल प्रॉपर्टी है? हाँ भाई मूवेबल प्रॉपर्टी है, अभी एक जगह फिक्स्ड है, उसको उठा के कहीं और रख लो, वो कहीं और फिक्स हो जाएगा। अच्छा सर चेयर टेबल क्या मूवेबल प्रॉपर्टी है या इमूवेबल प्रॉपर्टी है? मूवेबल प्रॉपर्टी है भाई, उसको उठा के कहीं और रखा जा सकता है। अच्छा सर बिल्डिंग क्या मूवेबल प्रॉपर्टी है या इमूवेबल प्रॉपर्टी है? सर इमूवेबल प्रॉपर्टी है, अनलेस एंड अनटिल आपकी बिल्डिंग हो, वो जैसे ट्रक होते हैं ना आजकल बाहर के देशों में बहुत चलता है भाई, ट्रक में लोग अपना घर बना लेते हैं, तो वो ट्रक उनका घर है लेकिन वो मूवेबल है क्योंकि वो एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है। मैं उनकी बात नहीं कर रहा, मैं हमारे ईंट और सीमेंट से बने हुए घरों की बात कर रहा हूं। वो है इमूवेबल प्रॉपर्टी, बिल्डिंग है इमूवेबल प्रॉपर्टी। तो बिल्डिंग का खरीदना और बेचना इस एक्ट के अंदर कवर नहीं होगा क्योंकि बिल्डिंग गुड है ही नहीं, क्योंकि बिल्डिंग गुड है ही नहीं, हम इस वाले एक्ट में नहीं जाएंगे। तो सर किस एक्ट में जाएंगे वो भाई हम अभी नहीं डिस्कस कर रहे हैं, हम किस एक्ट में जाएंगे उसके लिए अलग एक्ट बना हुआ है। अच्छा मुझे बताओ, आपके पास एक बहुत बड़ी फैक्ट्री है, बहुत बड़ी फैक्ट्री के मालिक हो आप, क्या फैक्ट्री मूवेबल प्रॉपर्टी है या इमूवेबल प्रॉपर्टी है? जी हाँ, इमूवेबल प्रॉपर्टी है, वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर नहीं हो सकती क्योंकि आप उस बिल्डिंग को अगर उठाओगे तो वो पॉसिबल नहीं होगी ट्रांसफर करनी। अच्छा नेक्स्ट, प्लांट एंड मशीनरी क्या मूवेबल है या इमूवेबल है? प्लांट एंड मशीनरी, तो भाई प्लांट एंड मशीनरी, वो, वो वाली प्लांट एंड मशीनरी जो जमीन से फिक्स्ड होती हैं, जिनको आप उठा के एक जगह से दूसरी जगह बिना उन्हें तोड़े फोड़े नहीं ले जा सकते, वो तो इमूवेबल की कैटेगरी में आएंगी। बट, बट दोस्तों आजकल जितनी भी प्लांट एंड मशीनरी होती है, कोई भी ऐसी नहीं होती जो बड़ा, अम, अ, अ, ज़मीन से जिसको सीमेंट से हम फिक्स करते हो। तो, अ, जनरली प्लांट एंड मशीनरी को भी मैं मूवेबल की कैटेगरी में रखूंगा और, अम, प्लांट मशीनरी एक फैक्ट्री से दूसरी फैक्ट्री में आराम से मूव हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं आती, वो भी है मूवेबल, अम, प्रॉपर्टी। सो ध्यान रखने वाली बात यह कि जो सबसे पहली चीज मेरा गुड्स सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट बताता है, वो कहता है गुड्स की डेफिनेशन। गुड्स की डेफिनेशन में वो कहता है कि गुड्स वही होंगे जो मूवेबल प्रॉपर्टी होगी, इमूवेबल प्रॉपर्टी गुड्स की कैटेगरी में नहीं आएगा। मैंने बात समझ ली कि हाँ भाई इमूवेबल प्रॉपर्टी गुड्स की कैटेगरी में नहीं आएगा, तो एवरी काइंड ऑफ, हर तरह की, एवरी काइंड मतलब हर तरह की मूवेबल प्रॉपर्टी इंक्लूड करेगा sales of goods act, um, goods की डेफिनेशन के अंदर इंक्लूड करेगा। नेक्स्ट, स्टॉक एंड शेयर्स। किसी भी तरह का भाई स्टॉक पड़ा है आपके पास, मटेरियल का, रॉ मटेरियल का, फिनिश गुड का, वर्क इन प्रोग्रेस का, पूरा का पूरा स्टॉक आपकी मूवेबल प्रॉपर्टी होगा, आपकी प्रॉपर्टी है, मूव हो सकती है डेफिनेटली। और शेयर्स, शेयर्स मतलब सिक्योरिटीज, आपने किसी गवर्नमेंट ऑफ, um, अ, आपने किसी, अ, कंपनी में, इंडियन कंपनी में या फॉरेन कंपनी में इन्वेस्ट करे हुए हैं, शेयर्स लिए हुए हैं, तो अब सवाल ये उठता है क्या वो गुड्स हैं, क्या, अम, अ, उनको भी हम गुड्स की कैटेगरी में रखेंगे और सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट की कैटेगरी में लाएंगे? आंसर इज यस, शेयर्स को, सिक्योरिटीज को हम सेल्स ऑफ गुड्स की कैटेगरी में लाएंगे और उसको हम, अम, अ, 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 गुड्स की कैटेगरी में इंक्लूड करेंगे। So it's an inclusion in the definition of goods. अब आ गया सबसे क्रिटिकल पार्ट, लेकिन इस क्रिटिकल पार्ट को स्टार्ट करने से पहले मैं दो एक्सक्लूजन्स आपको बता दूं। एक्सक्लूजन नंबर वन है एक्शनेबल क्लेम। एक्शनेबल क्लेम, गुड नहीं होता। सर ये एक्शनेबल क्लेम होता क्या है? पाँच मिनट दे दो, अभी डेफिनेशन पढ़ेंगे एक्शनेबल क्लेम की, तब मैं तुम्हें समझा दूँगा एक्शनेबल क्लेम क्या होता है। अभी ये क्वेश्चन पार्क रखो अपने दिमाग में, मैं पाँच मिनट में इसका आंसर देता हूँ। नेक्स्ट, मनी। दोस्तों मनी गुड्स नहीं होता, मनी गुड की कैटेगरी में नहीं आता। सर ये तो ऑब्वियस सी बात है, मनी कोई खरीदा बेचा थोड़ी जा सकता है, मनी को हम खरीदते बेचते थोड़ी हैं भाई, ऐसा थोड़ी होता है दस रुपए का नोट मैं आपको दूँ, ले दस रुपए मेरे से खरीद ले, दस रुपए मुझे, ये तो बड़ी वाहियात सी अजीब सी बात हो गई कि दस रुपए मुझसे ले, दस रुपए पैसे मुझे दे, ऐसा कोई थोड़ी करता है। मनी को कौन खरीदता बेचता है? जो ये, अ, सवाल भी उठ रहा है कि मनी इंक्लूड होगा या एक्सक्लूड होगा, सर ये एक्सक्लूजन में आपने डाला ही क्यों है? आप तो इसे हटा दो यहाँ से, क्योंकि मनी सेल और परचेज तो होता ही नहीं। तो आपने आजकल एक नई चीज सुनी होगी और वो नई चीज बड़ी फेमस आजकल हो रही है, इंडियन गवर्नमेंट तो उसको बैन भी, अ, करने का प्लान कर रही है। नहीं, वो चाइनीज ऐप नहीं है कोई, उसका नाम है क्रिप्टो करेंसी। क्रिप्टो करेंसी। तो दोस्तों क्रिप्टो करेंसी है एक पैरेलल करेंसी, मनी जैसी ही एक करेंसी जो कि, अम, आ, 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 सामान को खरीदने बेचने के काम आ सकती है। और ये क्रिप्टो करेंसी एक पैरेलल मनी, एक पैरेलल इकोनॉमी क्रिएट कर देती है और मनी का ही एक दूसरा रूप है क्रिप्टो करेंसी। और क्रिप्टो करेंसी खूब ट्रेड होती है, खूब बे-, खरीदी बेची जाती है। क्रिप्टो करेंसी का भाव बढ़ता भी है, कम भी होता है, डिपेंडिंग अपॉन मार्केट में कैसा, अम, आ, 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 इकोनॉमी में किस तरह का मूवमेंट चल रहा है। तो इन तरह की चीजों को जो क्रिप्टो करेंसी होती है, जो मनी का दूसरा फॉर्म होता है, उस फॉर्म को कोई खरीद बेच भी सकते हैं, इसलिए उसको एक्सक्लूड करने के लिए हमने बोला money as a whole should be excluded from definition of goods. So actionable claim हटा दो, मनी हटा दो गुड्स की कैटेगरी से, अगर इन्हें खरीदोगे या बेचोगे तो ये गुड्स की कैटेगरी में नहीं फॉल करेगा। तो सर अब बताइए क्या फॉल करेगा? अच्छा भाई तुमने बताया लैंड फॉल करेगा इमूवेबल कैटेगरी में, बिल्कुल सर इमूवेबल है लैंड, तो लैंड का अगर खरीदना बेचना होगा तो वो हम, अम, अ, अ, इंक्लूड नहीं करेंगे while while, uh, uh, considering the definition of goods. बिल्कुल सही बोला। अच्छा अब बताना, लैंड के ऊपर अगर गेहूँ बोया हुआ है, लैंड के ऊपर अगर चावल बोया हुआ है, तो चावल इन इटसेल्फ, ओनली चावल तो गुड है ना, क्योंकि वो तो मूव कर सकते हो ना तुम। तो अगर लैंड के ऊपर कोई चीज ग्रो हुई हुई है तो उसे मैं मूवेबल मानूँगा या इमूवेबल मानूँगा? सर दो सिचुएशन होंगी उस केस में। ग्रोइंग क्रॉप्स, ग्रास एटसेट्रा, तो जो क्रॉप्स ग्रो कर रहे हैं और घास है, घास फूस है, अटैच्ड टू द लैंड, इसके दो, um, ऑल्टरनेटिव्स हैं। Alternative number one, agreed to be severed before a sale. तो जो मेरा, uh, वेंडर है, मैंने उससे कह दिया भाई जब मैं इसे बेचूँगा तो ऑब्वियसली मैं तुम्हें लैंड थोड़ी बेचूँगा, मैं इन्हें पहले काटूँगा, तो जब फसल तैयार हो रही होती है ना, तो कई बार जो हमारा फार्मर होता है वो जब फसल तैयार हो रही है तभी उसे बेच देता है, पहले ही उसे बेच देता है। तो जब उसे वो बेचेगा, अगर उसने फार्मर ने तय ये किया है कि जो घास होगी मैं उसे पहले काटूँगा और काटने के बाद तुमको बेचूँगा, तो, तो वो गुड्स की कैटेगरी में दोस्तों आ जाएगा। ऑब्वियसली काटोगे बेचोगे तो, तो गुड्स की कैटेगरी में आ गया। लेकिन अगर आपने नहीं अग्री किया हुआ कि आप काटोगे और फिर बेचोगे, तो वो गुड्स की कैटेगरी में नहीं आएगा। क्योंकि कई समझदार लोग, कई समझदार लोग ऐसा कर सकते हैं कि वो बोलें कि हम भाई गुड्स सेल कर रहे हैं, हम चावल सेल कर रहे हैं, और चावल के सेल करने के, आम, आ, आ, गाब में, चावल के सेल करने के एवज में वो अपनी लैंड भी सेल कर रहे हैं। वो कह रहे हैं चावल लैंड पे उगा हुआ है, मैंने पूरी लैंड की लैंड सेल कर दी। बड़ा ज़बरदस्त एग्जाम्पल, और ये एग्जाम्पल बहुत कॉमनली, आम, आ, मार्केट में आपको देखने को मिलेगा, इकोनॉमी में देखने को मिलेगा। भाई टिम्बर के ट्रीज होते हैं, टिम्बर ट्री, जिससे लकड़ी मिलती है हाई क्वालिटी की, जो कि, अ, बेच के मार्केट में आप करोड़ों अरबों रुपए कमा सकते हो। Timber, um, uh, tree, uh, mahogany tree, teak wood, इस तरह का जो, अ, टिम्बर, अ, अ, उगता है और जो ट्रीज उगते हैं उनकी बेच के आप, अ, अ, मार्केट में, अ, उसका वसूल कर सकते हो पैसे। तो जनरली क्या होता है, अ, टिम्बर की ट्रांजैक्शन में, क्योंकि, अ, ट्री को ग्रो करने में दोस्तों, अम, अ, कई साल लगते हैं, 20-25 साल लगेंगे ट्री जब तक फुल ग्रोन होगा और उसकी लकड़ी काटने लायक होगी, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो कई बार क्या होता है, पूरा का पूरा जो बाग है जहाँ पर वो उगाया गया है पूरा का पूरा सेल हो जाता है, पूरा बाग सेल कर दिया। अब वो दुकानदार से बोला गया या जो ट्री मर्चेंट है उससे बोला गया, भैया आप पूरा का पूरा बाग ले लो, आप उसे काटो, आप उस, अम, अ, ट्री को यूज़ कर लेना, वुड को यूज़ कर लेना, बहुत बड़ा बाग है, और जो ज़मीन बचे उसे आप वैसे छोड़ के चले जाना, क्योंकि ज-, ज़मीन जो होती है वो, अम, खेत खलियानों में होती है, फॉरेस्ट में होती है, पहाड़ी इलाकों में होती है, उस ज़मीन का वैसे भी कोई खास यूज़ नहीं है, खास दाम नहीं है। जो जिसकी वो ज़मीन होती है, जिसने वो लकड़ी उगाई भी होती है, वो कहता है ज़मीन समेत आप ले लो। तो अगर तो आप लोगे ज़मीन समेत तो मैं मानूँगा ये गुड्स नहीं है। और अगर आपने वादा किया है कि नहीं मैं पहले आपको बेचने से पहले काट दूँगा ट्री, काट दूँगा गेहूँ, काट दूँगा राइस, तब मैं कहूँगा कि ठीक है वो गुड्स हैं, क्योंकि वो फिर मूवेबल प्रॉपर्टी बन जाती है। तो जो इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको ध्यान देनी है वो है, अगर तो पहले कट हो जाएगा आपका, आ, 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 आपका प्रोडक्ट, अगर कट होके बिकेगा तो, तो वो गुड्स की कैटेगरी में आएगा, और अगर वो बिना कट हुए बिकेगा, बिना कट हुए बिकेगा तो वो गुड्स की कैटेगरी में नहीं आएगा, मतलब तब उस पे सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट नहीं लगेगा। सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट सिर्फ उन, आम, चीजों पे या उन गुड्स पे लग सकता है जो गुड्स की डेफिनेशन में आएँगी। तो आओ एक बार डेफिनेशन मिलके दोबारा से पढ़ लेते हैं। अब आपको आसानी से डेफिनेशन समझ में आ जाएगी, जैसे मैंने ये बाइफर्केट कर दिया है डेफिनेशन। प्लीज आप इस पूरी डेफिनेशन को, अ, इस चार्ट को अपने रजिस्टर में नोट कर लेना। आओ पढ़ते हैं। गुड्स मीन्स, आराम आराम से पढ़ूँगा, एकदम आराम आराम से। Goods means Every kind of movable property, हर तरह की movable property other than actionable claims, actionable claim और मनी को छोड़कर, and includes stock and shares, growing crops, grasses and things attached to or forming part of land which are agreed to be severed before sale or under contract of sale. अब जरा मैं तुम्हें एक चीज और बताता हूं, थोड़ी सी प्रैक्टिकल बात है भाई, प्रैक्टिकल बात देखो। <clears throat> ये जो पोर्शन है, ये जो पोर्शन अभी अभी मैंने स्क्वायर किया, आओ इसे डिफरेंट कलर से करता हूं ताकि तुम एकदम इसे पहचान जाओ। ये जो पोर्शन है जो तुमने स्क्वायर ब्लू में देखा, ये लॉ में एपेरेंटली लिखा हुआ नहीं है, ये मैंने इंप्लीकेशन ड्रॉ करी है, इंटरप्रिटेशन ड्रॉ किया है लॉ का। लॉ में जो बात लिखी हुई है वो ये लिखी हुई है। तो अगर कोई पूछे तुम्हें लॉ में क्या बात लिखी हुई है, तो तुम क्या बोलोगे कि जो प्रोडक्ट कट गया बेचने से पहले वो गुड की कैटेगरी में आ गया। तुम ये बोलोगे बात, जो प्रोडक्ट कट गया बेचने से पहले वो गुड की कैटेगरी में आ गया, बस फिर तुम चुप हो जाओगे, फिर तुम आगे नहीं बोलोगे क्योंकि लॉ में तो इतना ही लिखा है। अगर तुम्हें बोले कोई कि भाई इसका मतलब क्या हुआ, फिर तुम बोलोगे इसका मतलब ये हुआ जो प्रोडक्ट नहीं कटा उसको मैं गुड की कैटेगरी में नहीं लूँगा। सो, दो तरह के हम एक्सप्रेशंस पढ़ते हैं किसी भी लॉ में। एक, एक एक्सप्रेशन इंप्लाइड एक्सप्रेशन, इंप्लाइड मतलब जो मीनिंग निकल के आ रहा है, और दूसरा एपेरेंट, um, एक्सप्लेनेशन जो है, जो एक्ट में साफ-साफ लिखा हुआ है। तो ये हो गया इंप्लाइड एक्सप्रेशन, ये हो गया एपेरेंट एक्सप्रेशन। ये एक्सप्रेशन है जो लॉ में क्लियरली लिखा हुआ है, जो लॉ खुद तुम्हें कह रहा है, और ये लिखा हुआ नहीं है, ये मैंने अनुमान लगाया, ये मैंने इंटरप्रिटेशन निकाली लॉ को पढ़ के। तो एक छोटी सी चीज है, प्रैक्टिकल लेवल पे बोल रहा हूं भाई, ये एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है इसका, एग्जाम में आपके कोई काम नहीं आएगी। प्रैक्टिकल लेवल पे बोल रहा हूं कि लॉ को जब हम इंटरप्रेट करते हैं, लॉ को जब देखते हैं, तो ये चीज हम खास तौर पे देखते हैं। ठीक है सर। सो आगे कहता है which are agreed to be severed before sale और under the contract of sale. तो ये है गुड्स की definition which is section 27 of the sales of goods act. तो भाई आपने देखा कि गुड्स की डेफिनेशन कैसे लिखी हुई है लॉ में और कैसे उसको एक्सक्लूजन और इंक्लूजन में बाइफिकेट किया हुआ है, सेपरेट आउट किया हुआ है, और कैसे एक्सक्लूजन और इंक्लूजन को हमें दोनों को याद रखना है। और एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है कि हम याद रखें क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं, um, डेफिनेशन में और क्या-क्या चीज़ें एक्सक्लूड होती हैं। तो अब याद है आपको मैंने बोला था कि एक्शनेबल क्लेम क्या होता है, वो मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताऊंगा। तो आओ ज़रा हम, um, uh, बहुत ज़्यादा ध्यान से पढ़ते हैं exclusions to the definition of goods. Goods को डिफाइन करते हुए किन किन चीज़ों को एक्सक्लूड किया हुआ है और जिन जिन चीज़ों को एक्सक्लूड किया हुआ है उनको एक्सक्लूड, um, uh, uh, उनकी डेफिनेशन क्या है और उनको एक्सक्लूड, um, हमने क्यों किया हुआ है। आओ अब उसका लॉजिक देखते हैं। So first of all, uh, immovable property है जिसे एक्सक्लूड किया हुआ है। अगेन वर्ड यूज्ड है लॉ में कि मूवेबल प्रॉपर्टी को इंक्लूड किया हुआ है।
हम इंटरप्रिटेशन निकाल रहे हैं कि नेचुरली इसका इंटरप्रिटेशन निकलता है कि इमूवेबल प्रॉपर्टी को एक्सक्लूड किया हुआ है। सो इमूवेबल प्रॉपर्टी फर्स्ट चीज है जो एक्सक्लूड होती, होती है डेफिनेशन से गुड की। Immovable property is the property that can not be moved from one place to another. It is generally connected to the ground और land on which it sits. Land, building, fisheries etcetera. तो फिशरी होता है दोस्तों जहां पर फिश का पालन किया जाता है, वहां बड़े-बड़े, अम, तालाब बनाए जाते हैं जहां पर फिश को, अम, अ, ब्रीड किया जाता है, उनकी देखरेख करी जाती है और उनको फिर मार्केट में बेचा जाता है। तो इस तरह की कोई भी चीज़ जो लैंड से कनेक्टेड है उसको हम, अ, इमूवेबल प्रॉपर्टी बोलते हैं, और वो इमूवेबल प्रॉपर्टी हमारा गुड्स, अ, का डेफिनेशन से एक्सक्लूड होती है, गुड्स का डेफिनेशन का पार्ट नहीं बनती है। अब मेरा तुमसे एक सवाल है, सवाल ये है सर, क्या गाड़ी जिसमें हम बैठ के जाते हैं, गाड़ी व्हीकल, क्या वो मूवेबल प्रॉपर्टी है या इमूवेबल प्रॉपर्टी है? ऑफ कोर्स इमूवेबल प्रॉपर्टी है, क्योंकि वो मूव कर रही है एक जगह से दूसरे जगह पे, तो वो मूवेबल प्रॉपर्टी है। ठीक है सर। सर वो जमीन से अटैच नहीं है, ये भी रीजन है, बिल्कुल भाई ये भी रीजन है, वो जमीन से अटैच्ड है। अगर वो जमीन से अटैच ना होती तो हम, अम, अ, वो जमीन से अटैच नहीं है, सॉरी, अगर वो जमीन से अटैच होती तो मैं कहता वो, अ, अ, इमूवेबल प्रॉपर्टी है। वो जमीन से अटैच है नहीं, अगर वो जमीन से अटैच नहीं है इसका मतलब वो है मूवेबल प्रॉपर्टी। बात समझ में आ गई। अच्छा सर, सर बोट जो पानी में तैरती है वो मूवेबल है या इमूवेबल है? याद रखना बोट कभी भी जमीन पे नहीं आती, वो पानी से अटैच्ड है एक तरह से, वो पानी पर ही चल सकती है। जहां जमीन है बोट वहां पर नहीं आ सकती। सो क्या बोट या फेरी मूवेबल है या इमूवेबल है? आओ जरा देखते हैं। इज फेरी, शिप और बोट एन इमूवेबल प्रॉपर्टी? और अगेन दोस्तों ये एफ वाई के है, एफ वाई के मतलब आपकी नॉलेज के लिए है, ये आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। मैंने सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए प्रैक्टिकल, ताकि आपको प्रैक्टिकल कल, कल को जब आप इंटरव्यू देने जाओगे, इंटरव्यू, अ, आपकी, अ, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का होगा, आर्टिकलशिप का होगा, इंटर्नशिप का होगा, इंटरव्यू देने जाओगे तब आपको प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पता होना चाहिए। और वैसे भी आप जब, अ, रियल WORLD में जाओगे, कॉर्पोरेट WORLD में इंटरव्यू देने जाओगे, तब भी आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। सो इज फेरी, शिप और बोट एन इमूवेबल प्रॉपर्टी? क्या वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है? As per section 26 of the Registration Act 1908, ferry is an immovable property despite of the fact that it is moving in water. देखना, Sales of Goods Act silent है बोट को लेकर, लेकिन हम जाते हैं एक दूसरे एक्ट पे, एक्ट का नाम है रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908। उसने बोला कि फेरी इमूवेबल प्रॉपर्टी है। सर ये तो गलत लग रहा है, जब गाड़ी मूवेबल प्रॉपर्टी है तो फेरी इमूवेबल क्यों होनी चाहिए? आगे पढ़ो जरा। Ferry is an immovable property despite of the fact that it is moving in water. The moot point, moot point मतलब Critical point of consideration is that it cannot be removed out of the water. तो वो वाटर से बाहर नहीं निकाली जा सकती, इसीलिए हम बोलते हैं कि वो फेरी, अ, इमूवेबल है और मूवेबल नहीं है। सो फेरी को इमूवेबल घोषित किया गया है रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 ने। तो देखो भाई, अब मेरे से आर्ग्यूमेंट मत करना, law is law, whatever result, uh, whatever is written in law is arced in, um, uh, stone, and whatever stand has been taken by lawmakers, it is final, full and final, and you don't have right to object that particular stand unless and until you become a, um, a big lawyer and you contest और आप constitutional validity challenge कर दो इस वाले एक्ट की, वो बात अलग है, लेकिन नॉर्मल सर्कमस्टांस में आप उसे चैलेंज नहीं कर सकते। तो फेरी या शिप या बोट इमूवेबल प्रॉपर्टी होती है, लेकिन अगर मैं कार की बात करूँ, ट्रक की बात करूँ, बस की बात करूँ, वो मूवेबल प्रॉपर्टी होती है। तो दोनों में एक मेजर डिफरेंस है। अच्छा, next is mango tree garden an immovable property. ये तो इजी है भाई, बिना आंसर पढ़े तुमको बताना है मैंगो ट्री का ग्र-, मैंगो ट्री का गार्डन है वो मूवेबल प्रॉपर्टी है या इमूवेबल प्रॉपर्टी है। सर वही बड़ा सिंपल सा, अगर तो आप मैंगो तोड़ के बेचने वाले हो तो तो बन जाएगा मूवेबल प्रॉपर्टी, अगर आप मैंगो लगे लगे पूरा गार्डन बेचने वाले हो बन जाएगा immovable property. So what does it say? If the garden is sold as a whole, it is an immovable property. But if the trees or the fruits are agreed to be cut and sold, it will be the movable property. So depending upon आप कैसे उन मैंगोज को सेल करना चाहते हो, उस चीज़ पे निर्भर करेगा कि आप उसे मूवेबल प्रॉपर्टी बोलो या इमूवेबल प्रॉपर्टी बोलो। ठीक है सर, बात समझ में आ गई। तो ये था पहला एक्सक्लूजन, इमूवेबल प्रॉपर्टी। भाई अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी आप बेचोगे या खरीदोगे, मैं आपको इस एक्ट के अंदर पार्ट नहीं मानूँगा, मैं आपको इस एक्ट का पार्ट नहीं मानूँगा, मैं आपको इस एक्ट के बाहर रखूँगा। और इमूवेबल प्रॉपर्टी जो इस एक्ट के बाहर रहेगा उस पर SALES OF GOODS ACT के मैं जो आपको प्रोविजन सिखाऊँगा, बायर्स सेलर्स की राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी बताऊँगा, पूरा जो बायर्स एंड सेलर का जो, अम, कायदे कानून और प्रिंसिपल्स होंगे वो बताऊँगा, वो अप्लाई नहीं करेगा अगर आपने मैंगो ट्री या इमूवेबल प्रॉपर्टी कोई भी सेल करी तो। हाँ, अलग-अलग एक्ट हैं, आप कभी अगर आगे चल के हायर स्टडीज करोगे लॉ में तो दूसरा एक्ट पढ़ोगे जहाँ पर इमूवेबल प्रॉपर्टी का सेल का डीलिंग करी जाएगी। ठीक है सर, नेक्स्ट। अब एक क्वेश्चन मैंने आपको पार्क करा था आपके, अम, अ, अ, जब मैं चैप्टर करा रहा था, जब मैंने गुड्स का डेफिनेशन और गुड्स का डायग्राम बोर्ड पे बनाया था, मैंने कहा था भाई ये क्वेश्चन को अपने दिमाग में संभाल के रखना, ये क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे और ये क्वेश्चन हम जो पढ़ेंगे, अम, अ, तब मैं आपको डिटेल में बताऊँगा कि ये क्या होता है। आ जाओ उसी चीज पे आ जाते हैं, एक्शनेबल क्लेम। सर एक्ट ने बोला एक्शनेबल क्लेम गुड नहीं है। अगर एक्शनेबल क्लेम गुड नहीं है इसका मतलब actionable claim SALES OF GOODS ACT के परव्यू में नहीं आता। बिल्कुल actionable claim SALES OF GOODS ACT के परव्यू में नहीं आता। अगर वो, um, SALES OF GOODS ACT के परव्यू में नहीं आता, मतलब कायदे कानून जो मैं अभी आपको सिखाऊँगा वो एक्शनेबल क्लेम पे अप्लाई नहीं करेगा। बट सर सबसे बेसिक चीज है, होता क्या है ये एक्शनेबल क्लेम, आओ पढ़ते हैं।
As per section 3 of Transfer of Property Act 1882, actionable claim means a claim to any unsecured debt. Sir इसने तो और कंफ्यूज कर दिया। आओ जरा इस कंफ्यूजन को दूर करते हैं। ओके, मिस्टर ए ने मिस्टर बी को एक लाख रुपए का लोन दिया और बोला कि भाई एक साल बाद इस लोन को चुका देना। तो एक साल बाद मिस्टर बी को मिस्टर ए को एक लाख रुपए का लोन चुकाना था। मिस्टर बी ने लोन नहीं चुकाया। अगर मिस्टर बी ने लोन नहीं चुकाया तो ऑब्वियसली मिस्टर ए को मुकदमा करना पड़ेगा। मिस्टर ए का क्लेम होगा एक लाख रुपए का मिस्टर बी पे। तो क्लेम का क्या मतलब है? क्लेम का मतलब है राइट टू अक्वायर समथिंग। मैं क्लेम करता हूं कि ये चीज मेरी है, तुम्हारी नहीं है, मुझे वापस दे दो। This is known as claim. तो आपने मेरे से कहा सर आप प्लीज मुझे मार्कर दे दो, मैंने तुम्हें मार्कर दिया, जाओ अपने घर ले जाओ। ठीक है भाई घर ले जाओ। सर मैं कल वापस कर दूंगा ये मार्कर। मैंने कहा ठीक है आप कल वापस कर देना, कोई टेंशन नहीं है। आपने कल मुझे वापस नहीं किया। मेरा क्लेम क्या है? मेरा क्लेम ये है ये मार्कर मेरा है और मैं आपके घर से रिकवर करूंगा, कल को मैं आपके घर पहुंच जाऊंगा और ये मार्कर आपके घर से लेके आऊंगा। ये क्या है मेरा क्लेम। अच्छा ये क्लेम एक्शनेबल कब बन जाएगा? ये क्लेम एक्शनेबल तब बनेगा जब इसको लॉ की बैकिंग मिलेगी। ये क्लेम एक्शनेबल कब बनेगा? जब इसे लॉ की बैकिंग मिलेगी। मतलब आप कोई एक्शन ले सकते हो या नहीं ले सकते इस क्लेम के खिलाफ। अब आपने मुझे ये मुझसे ये मार्कर लेके गए थे, आपने कहा निखिल सर मुझे मार्कर चाहिए, आप कल वापस ले लेना। मैं आपके घर पहुंचा, आपने मुझको कहा हाँ जी बताइए आप कौन? मैंने कहा मैं निखिल गुप्ता, मैं आपको पढ़ाता हूं, मैं तुम्हारा टीचर हूं, मैं कब से तुम्हें पढ़ा रहा हूं, तुम्हें याद नहीं फाउंडेशन इंटर फाइनल सब में मैंने तुम्हें पढ़ाया था, मैंने तुम्हें CMA बनाया है। तो वो कहता है, आप कहोगे कुछ याद नहीं आ रहा, कौन निखिल गुप्ता, ऐसे ही कहेगा वो। फिर वो बोलेगा कि अच्छा बताइए, अगर चलो आप निखिल गुप्ता जो भी हो, क्या काम है, क्यों आए हो यहां पर? आप कहोगे तुमने मेरा मार्कर लिया था, मुझे मेरा मार्कर वापस दो। अब मैं ये कहूंगा आपसे, तो कहोगे मार्कर, कौन सा मार्कर, मुझे कुछ याद नहीं आ रहा। तो जब भी कोई डीलिंग होती है बिजनेस में तो उस डीलिंग को ओरल रखने की बजाय हम उस डीलिंग को लिखित में लेते हैं, क्योंकि वर्बली कोई भी मुकर सकता है। अब मुझे बहुत डिफिकल्टी आएगी ये प्रूव करने में कि ये मार्कर मेरा था, क्योंकि उस समय जब आप मार्कर लेके गए ना कोई गवाह वहां पर मौजूद था, ना कोई, अम, आ, मैंने, आ, सुराग छोड़ा कि आप वो मार्कर लेके गए, ना मैंने लिखित में आपसे लिया, मैंने कुछ भी नहीं किया। तो क्या ये क्लेम मेरा, क्लेम तो है कि ये मार्कर मेरा है, ये क्लेम तो है मेरा, लेकिन क्या ये एक्शनेबल है? क्या इसके अगेंस्ट मैं एक्शन ले सकता हूं? आंसर इज नो, मैं इसके अगेंस्ट एक्शन नहीं ले पाऊंगा।
सो एक क्लेम जो एक्शनेबल नहीं होता उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है। तो हम तो सिर्फ उन क्लेम्स की बात करेंगे जो एक्शनेबल है। Actionable claims means those claims, those rights which you are saying that you have that right of recovering something from some other party. So debt का मैंने आपको एग्जांपल दिया। डेट का जो क्लेम है वो एक्शनेबल क्लेम है। आपने किसी को डेट दिया, आपने किसी को माल बेचा और उसने कहा आपसे कि मैं तीन महीने बाद आपके पैसे वापस कर दूंगा, तीन महीने बाद वो रफू चक्कर हो गया, वापस नहीं आया। एक्शनेबल क्लेम है आपके पास, आप क्लेम कर सकते हो कि, अ, मुझे मेरे पैसे दो, आप कोर्ट में जा सकते हो, कोर्ट ऑफ लॉ आपको मदद कर सकता है आपके पैसे वापस, अ, अक्वायर करने में। एक्शनेबल क्लेम है। सो एक्शनेबल क्लेम गुड नहीं हो सकता। Actionable claim is not good, it is just a claim. तो आपने किसी को माल बेचा, उस माल को वापस लेना तो गुड है, लेकिन उस माल के बदले पैसे अगर आपको वापस लेने हैं और वो पैसे आपको वापस नहीं मिले, वो गुड नहीं है, वो है डेट। डेटर होता है ना आपका, वो है डेट। तो actionable claim means as per section 3 of Transfer of Property Act 1882, actionable claim means a claim to any unsecured debt. अगर आपने कोई डेट किसी को, आ, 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 आपके ऊपर डेट है, आपने लोन दिया हुआ है किसी को, क्लासिक एग्जांपल है लोन, आपने लोन दिया हुआ है, वो लोन अगर आप वापस लेना चाहते हो तो वो एक्शनेबल क्लेम है, वो गुड्स की डेफिनेशन में नहीं आता। लेकिन अगर वो लोन किसी कोलेटरल सिक्योरिटी से बैक्ड अप है, लोन दो तरह से लिया जा सकता है भाई, लोन ऐसे लिया जा सकता है, मैं बताता हूँ। अम, मैंने अपनी घड़ी दे दी, अम, मैंने अपनी, अ, एक लाख रुपए दिए किसी को, उसने अपनी घड़ी, राडो की घड़ी थी, बड़ी महंगी घड़ी, उसने अपनी राडो की घड़ी मुझको दे दी। यह सिक्योर्ड लोन, क्योंकि अगर वो एक लाख रुपए मुझे वापस नहीं मिले, मैं राडो की घड़ी बेचकर अपने पैसे वापस ले लूंगा। This is known as secured loan. और अनसिक्योर्ड लोन मींस जहां पर मैंने कुछ भी नहीं रखा था, मैंने तो अपने, अ, फेथ पे, गुड फेथ पे उस बंदे को एक लाख रुपए दे दिए थे, वो है अनसिक्योर्ड लोन्स। सो दोस्तों, जो सिक्योर्ड लोन होता है वो तो एक तरह से आपके गुड की ही लेन देन है, आप उस घड़ी को रख लोगे, एक ही बात है। तो जो सिक्योर्ड लोन का क्लेम है, क्योंकि वो गुड अंडरलाइंग उसमें नीचे क्या है, उस ऊपर ऊपर से तो लोन दिख रहा है, लेकिन उसके नीचे क्या रखा है, एक गुड रखा है, एक घड़ी रखी है। तो उसके नीचे जो घड़ी रखी है वो तो गुड है। तो सिक्योर्ड लोन तो गुड है, अनसिक्योर्ड लोन गुड्स नहीं है। अगर मैं किसी सिक्योर्ड लोन का क्लेम की बात करूं तो वो तो सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में आ जाएगा। सिक्योर्ड लोन के क्लेम की बात करूं तो वो तो, अ, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में आ जाएगा। अगर अनसिक्योर्ड लोन की बात करूं तो वो सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में नहीं आएगा। क्योंकि देखो बड़ी सिंपल सी बात है, आप loan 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 चीख रहे हो, लेकिन भाई उस लोन के बदले आपने गुड रखा हुआ है, वो है घड़ी, राडो की घड़ी। अगर लोन नहीं मिला आप राडो की घड़ी रख लोगे अपने पास, सिंपल गुड हो गया। लोन के गाब में आप गुड खरीद रहे हो, गुड हो गया, सेल्स ऑफ गुड एक्ट का पार्ट बन जाएगा।
यही अगर बात आ जाए अनसिक्योर्ड लोन की, मैं कहूँगा ना भाई ना, यहाँ कोई गुड इन्वॉल्व नहीं है, ये सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट का पार्ट है ही नहीं। तो समझना बात बड़े ध्यान से, वो वाला एक्शनेबल क्लेम जो अनसिक्योर्ड डेट का होता है वो तो गुड नहीं होता, लेकिन वो वाला एक्शनेबल क्लेम जो सिक्योर्ड डेट की बात करता है, सिक्योर्ड बाय कोलेटरल प्रॉपर्टी, वो वाला एक्शनेबल क्लेम होता है, वो वाला एक्शनेबल क्लेम गुड होता है। So actionable claim divide into two part. देखो जरा, अगर मैं चार्ट सिंपल बनाऊँ, एक्शनेबल क्लेम हो सकता है सिक्योर्ड हो, हो सकता है अनसिक्योर्ड हो। तो जो सिक्योर्ड होगा वो तो होगा गुड, और जो अनसिक्योर्ड होगा वो होगा नॉट गुड। बताओ जरा बात समझ में आती है क्या? एक्शनेबल क्लेम जो सिक्योर्ड होगा वो तो होगा गुड। क्यों सर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि अगर आपने सिक्योरिटी रख ली, इसका मतलब आप किसी गुड, अंडरलाइन गुड को डील कर रहे हो। आपके निगाहों में, आपके दिमाग में क्या होगा, वो जो गुड आपने रखा है, आपने कहा अरे मैं तो सेफ हूँ, तो मैं उसे गुड की ट्रांजैक्शन मानूँगा और सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में कवर कर लूँगा, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट उसके ऊपर अप्लाई कर दूँगा अगर सिक्योर्ड डेट है तो। लेकिन अगर वो डेट अनसिक्योर्ड है तो वो गुड नहीं है भाई, और अगर वो गुड नहीं है तो सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट उस पर अप्लाई नहीं करेगा। लॉजिक समझ में समझना। देखो रट्टा मारना लॉ में काफी ईजी है, जो रट्टा मार के पास होते हैं रट्टा मारना इज वेरी ईजी, लेकिन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना इज वेरी वेरी डिफिकल्ट रट्टा मार के। तो जब तक ये माइन्यूट चीजें समझोगे नहीं, और हर चीज के पीछे लॉजिक है, रीजन है, जब तक उसका रीजन नहीं समझोगे तब तक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे। तो हर चीज का रीजन समझो, एक्शनेबल क्लेम क्या होता है उसका लॉजिक समझो, उसका मतलब समझो। तो मैंने तुम्हें बताया actionable claim means a claim to any unsecured debt. किसी भी अनसिक्योर्ड डेट से जो हम क्लेम करते हैं, हम क्लेम करते हैं ये मेरा है, that is known as actionable claim. Debt may further be an existing debt, existing debt भी हो सकता है, कंडीशनल डेट भी हो सकता है। फ्यूचर में भाई, आम, आपने डेट में कोई कंडीशन लगा दी कि अगर ये प्रोडक्ट मैंने कंज्यूम कर लिया तो मैं तुम्हें पैसे दे दूँगा, तो डेट मानी जाएगी, तो वो हो गया कंडीशनल डेट। कंटिंजेंट डेट मतलब कल को, आम, कोई एक्टिविटी हो तो ही ये डेट मानी जाएगी, अदरवाइज ये डेट नहीं मानी जाएगी। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, right to get back purchase consideration when the sale is set aside, lottery tickets, dividends, shares, insurance claim. तो भाई, आम, लॉटरी खरीदी आज आपने, आपने लॉटरी खरीदने के बाद बोला कि भाई एक करोड़ रुपए की लॉटरी है, मैंने पंद्रह रुपए में खरीदी है, तो ये डेट आज का डेट नहीं है, ये डेट कंटिंजेंट डेट है। कंटिंजेंट डेट मतलब अगर लॉटरी लगी तो एक करोड़ रुपए आपको मिलेगा, This is known as contingent debt. Contingent word का क्या मतलब होता है? कंटिंजेंट वर्ड का मतलब है it depends on occurrence of a future event. Future में अगर लॉटरी लगी तो आप कंपनी से एक करोड़ रुपए क्लेम करने के हकदार होगे। This is known as, um, uh, uh, contingent debt. So तीन तरह के डेट, एग्जिस्टिंग डेट, जो डेट अभी बन चुका है, uh, पूरा आपने, uh, सप्लाई कर दिया अपने सर्विसेज को और ये डेट आप, uh, uh, हक रखते हो इस डेट पे, existing debt. Then second conditional debt, ऐसा डेट जो किसी कंडीशन पे डिपेंड करता है, तो ये गुड अगर मैंने कंज्यूम कर लिए तो, तो मैं आपके पैसे चुका दूंगा, नहीं तो ये गुड वापस कर दूंगा, ये डेट नहीं बनेगी, तो ये हुई कंडीशनल डेट। दूसरा, तीसरा कंटिंजेंट डेट। कंटिंजेंट डेट मतलब जो ना अभी है, ना किसी कंडीशन पे डिपेंडेंट, डिपेंडेंट है, बल्कि किसी कंटिंजेंसी पे डिपेंडेंट, डिपेंडेंट है जो आपके हाथों में नहीं है। ऐसी कंटिंजेंसी जो आपके हाथों में नहीं है, अगर आपके हाथों में होती तो कंडीशन बन जाती, जैसे आपके हाथों में था कंज्यूम करना तो कंडीशन बन गई, अगर आपके हाथों में नहीं है तो कंटिंजेंसी हो गई। कंटिंजेंसी का मतलब, कंटिंजेंसी का मतलब फ्यूचर में कोई इवेंट होगा जिसके बेसिस पे आपको ये डेट, अ, क्लेम आपका बन जाएगा। जैसे आग लग जाना, इंश्योरेंस क्लेम मिलेगा आपको, इंश्योरेंस क्लेम एल आई सी से तभी मिलेगा जब आपके गुड्स में आग लगे, वरना नहीं मिलेगा। और लॉटरी की टिकट्स, टिकट्स लॉटरी की तभी, अ, आपके, अ, एक्शनेबल क्लेम बनेंगी जब वो रियलाइज होंगी। सो, अ, कोई भी तरह की डेट हो, अगर वो अनसिक्योर्ड डेट है, नेट नेट मुद्दे की बात यह है, तो वो एक्शनेबल क्लेम बन जाता है। अच्छा, इतना इन डेप्थ जाने की जरूरत नहीं है एक्शनेबल क्लेम, अ, की डेफिनेशन में दोस्तों, एफ वाई के सेक्शन में मैंने इसको रखा है। एग्जाम में सिर्फ आपको सिंपल सी एक्शनेबल क्लेम की हो सकता है डेफिनेशन पूछी जाए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाएगा। तो ये जो डिटेल्स मैंने दी हैं ये आपको याद करने की जरूरत नहीं है, जस्ट आपके कॉमन अंडरस्टैंडिंग के लिए है, ठीक है। अब देखो जरा एक मस्त बात मैं आपको बताता हूँ, कमाल की बात, जो, अ, अ, जो डिफरेंट डिफरेंट एक्ट्स होते हैं वो आपस में लड़ रहे होते हैं। हाँ, एक्ट आपस में लड़ रहे होते हैं। कोई एक्ट कहता है अरे सुनो मैं इसको इमूवेबल प्रॉपर्टी नहीं मानूंगा, दूसरा एक्ट कहता है अरे मैं इसे इमूवेबल प्रॉपर्टी मानूंगा। तो आपस में भी एक्ट कई बार लड़ते हैं। तो एक फन फैक्ट क्या है? फन फैक्ट है as per the CGST act, CGST act क्या होता है? Goods and services, central goods and services tax act. तो जीएसटी जो है हमारा गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, जो, uh, एक्साइज और सेल्स टैक्स के बदले में आया है दोस्तों, वो एक्ट एक्शनेबल क्लेम को गुड्स मानता है। तो अगर आप एक्शनेबल क्लेम को किसी को खरीदते या बेचते हो तो वो कहता है उस पर जीएसटी लगेगा, उस पर पेमेंट करो। तो जीएसटी रिकवर करने के लिए तो एक्शनेबल क्लेम गुड हो गया और सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट, अ, के लिए एक्शनेबल क्लेम गुड नहीं हुआ। तो ऐसा हो सकता है, फन फैक्ट है भाई, सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए, ऐसा हो सकता है कोई एक्ट किसी चीज को गुड मान रहा हो, दूसरा एक्ट उस चीज को गुड ना मान रहा हो, तो ऐसा हो सकता है। ठीक है सर, बात समझ में आ गई। मनी, मनी तो आपको पता ही है, the current medium of exchange in the form of coins, bank notes, coins and bank notes collectively, इनको हम कहते हैं मनी। और मनी हमारे गुड्स की डेफिनेशन से एक्सक्लूड होती हैं, मनी गुड्स की डेफिनेशन में नहीं आती। <clears throat> ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, इस सेशन के लिए बस इतना ही। भाई मेरी एक्सपेक्टेशन आपसे बस छोटी सी होगी, ज़्यादा उम्मीद नहीं करता मैं, अ, ज़्यादा, मुझे पता है आपके पास बहुत सारा काम है यार, घर में आप, अ, बहुत सारी चीज़ें करते हो, जैसे आपको, अ, टेलीविज़न देखना होता है, आपको हॉटस्टार पे सीरीज़ देखनी होती है, आपको अमेजॉन प्राइम देखना होता है। शटडाउन का, लॉकडाउन का वैसे ही समय चल रहा है, तो आपको घर में रह के बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं, काम करनी पड़ती हैं। तो मुझे पता है बहुत ज़्यादा मेहनत करनी घर पे पॉसिबल नहीं है और एंटरटेनमेंट भी तो ज़रूरी है ना। तो मुझे पता है कि आपके पास बहुत सारा काम है, बट स्टिल बस एक उम्मीद करता हूँ अगला लेक्चर शुरू करने से पहले एक बार जो आपको बुक डिलीवर करी जा चुकी है ऑलरेडी, उस बुक के अंदर से जितना हमने आज तक पढ़ा उसको एक बार और अपने दिमाग में रिकॉल करना। इससे क्या होगा, कुछ क्वेश्चंस उठेंगे। अभी तक तो आप सुन रहे थे, मेरी बात सुन रहे थे, सुन रहे थे, सुन रहे थे, तो आप अपना दिमाग नहीं चला रहे थे। जो मैंने अपना दिमाग चलाया आपने उसी को चीज़ को एज इट इज एक्सेप्ट कर लिया, अब तक तो ये हो रहा था। लेकिन अब आपको क्या करना है, अब आपको ये करना है कि आपको, आम, अपना दिमाग चलाना है और अपना दिमाग चलाने के बाद आपको, आ, आ, समझना है जो टॉपिक हमने स्टार्ट किया, जो टॉपिक हमने किया, और उस टॉपिक को आपको अच्छे से, आम, आ, रिकॉल करना है। और कोई भी क्वेश्चन है तो उसे सॉल्व करने की कोशिश करनी है, नहीं होता तो मेरे से पूछो। और अगला लेक्चर शुरू करने से पहले इस पूरे लेक्चर को एक बार रीड जरूर करके देखना, ठीक है। So we'll meet in our next session. Um, uh, in the next session we'll be continuing with our, uh, definition of goods, और goods की डेफिनेशन में और भी क्या-क्या चीज़ें आती हैं हम वो सब देखेंगे। Um, uh, we'll meet in the next session. Till that time, all the very best and happy studying.